लालू के बेटे तेज प्रताप लेंगे पत्नी से तलाक महस पांच महिने के भीतर ही इतनी तकरार तेज प्रताप और एश्वरय के रिष्टे में क्यूं आई दरार क्या स्तुलह की सारी कोशशें हो गई हैं बेकार बिहार की राजनीती में सबसे ज्यादा दिनों तक सत्ता पर काबिज रहने वाले लालू परिवार में इन दिनों घमासान मचा हुआ है महस पांच महिने पहले जिस शादी की पूरे देश में चर्चा हो रही थी बिहार के बड़े बड़े लोग इस शादी के गवाह बने थे आज वो शादी तूटने की कगार पर पहुँच गई है लालू यादव के बड़े बेटे तेजप्रताप यादव ने अपनी पतनी एश्वरय राय से तलाग के लिए अर्जी दे दी है इस खबर ने चारों तरफ हल चल मचा दी है तेजप्रताप यादव ने अर्जी देने से पहले अपने ट्वेटर और इंस्टाग्राम से एश्वरय की तश्वीरे तक डिलीट कर डाली हर कोई ये जानकर है कि आखिर पांच महिने के भीतर ही दोनों के बीच इतनी तकरार कैसे हो गई आखिर इनके रिष्टे में किस वजह से ये दरार आई है तेजप्रताप के दिमाग में आखिर चल क्या रहा है हाला कि लोग इससे पहले कोई कयास लगाते तेजप्रताप खुद सबके सामने आए और उन्होंने इस तलाग की वजह भी बताई तेजप्रताप ने कहा कि वो कृष्ण है लेकिन उनकी पत्नी राधा नहीं है वो अपनी राधा की तलाश में ही वरंदावन की सैर कर रहे थे आपको बता दे कि कुछ दुनों पहले तेजप्रताप मतुरा भी गए थे जहां उन्होंने कृष्ण मंदरों समेत मधुवन के दर्शन भी किये थे यानि तेजप्रताप की माने तो उन्हें किसी ऐसी लड़की की तलाश है जो राधा की तरह हो वहीं खबरें ये भी है कि शादी के कुछ समय बाद से ही दोनों के बीच अनबन चल रही थी और पिछले महिने से एश्वरया अपने माईके में रह रही है तेजप्रताप का आरोप है कि एश्वरया उन्हें प्रताडित कर रही थी ऐसे में घुट-घुट कर जीने से कोई फाइदा नहीं है